तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं TATA MOTORS लिमिटेड के बारे में और काफ़ी तगड़ा माल उठाया जा रहा है जब से स्टॉक आज गिरा है। तो गाइस गिरा क्यों, गिरने का रीज़न क्या है, तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और किस हद तक स्टॉक में खरीदारी की गई है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और रीज़न क्या था वो तो हम देखेंगे ही देखेंगे। और हुआ क्या, एक्चुअल में कल गैप अप हुआ था TATA MOTORS में, तो गैप अप का ही पूरा फंडा है, तो उसे भी मैं समझाने की कोशिश करूँगा। और क्या अब हम बाय कर सकते हैं? तो हाँ गाइस, आप बिल्कुल बाय कर सकते हो। अभी भी आपके पास चांस है, अच्छा खासा चांस है निचले लेवल्स पे बाय करने के लिए। और अगर आपने अभी तक बाय नहीं किया है TATA MOTORS को, मैं मॉर्निंग में ही वीडियो बनाने वाला था बट मैं बना नहीं पाया, बट इसलिए मैं अभी बना रहा हूँ और रीजंस के बारे में बात करने वाले हैं। और TATA MOTORS एक दमदार स्टॉक है गाइस, और बिल्कुल आप बात कर सकते हो। TATA MOTORS के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता सकूँ क्योंकि सबको पता है TATA MOTORS के बारे में। और काफ़ी उनकी सेलिंग्स भी बढ़ रही है, नेट सेल्स भी बढ़ रहे हैं। पीवी जो पीवी व्हीकल्स है, पैसेंजर्स व्हीकल्स, उनकी सेलिंग में इन्होंने जो आंकड़े थे पिछले, उनके उनके हिसाब से जो अभी के आंकड़े हैं वो काफ़ी बड़े हैं, और जिसके कारण से कल गैप अप हुआ था। बट आज इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी की गई होंगी और काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जिनकी वजह से स्टॉक गिरता है। तो गाइस TATA MOTORS के बारे में और आगे बढ़ूँ और आगे काफ़ी सारी बातें करें, उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के LATEST NEWS के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। TATA MOTORS LTD एक दमदार स्टॉक है और देखा जाए इसका करंट प्राइस, क्या करंट प्राइस इसका चल रहा है, तो करंट प्राइस के बारे में अगर बात की जाए तो चार सौ उन्नबे रुपये पैंसठ पैसे का करंट प्राइस यहाँ पर चल रहा है। और देखा जाए तो सात रुपये पचानवे पैसे तक स्टॉक गिर गया है, लगभग आठ रुपये ही मान लीजिए, आठ रुपये तक स्टॉक में गिरावट है। और मॉर्निंग से काफ़ी बड़ी गिरावट इसमें थी और बट रिकवरी इसने कर ली है, अच्छा खासा इसने रिकवर भी किया है। वन पॉइंट सिक्सटी परसेंट के हिसाब से इसमें गिरावट है। और अब बढ़ते हैं गाइस आगे और एनालिसिस देख लेते हैं क्या कुछ चार्ट का एनालिसिस। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। कल हुआ था गैप अप इस लेवल पे, यहाँ पर गैप अप हुआ था काफ़ी अच्छा, फिर स्टॉक ऊपर की ओर गया, जो लेवल्स हमारा था उस लेवल को भी इसने ब्रेक किया। फिर उसके बाद स्टॉक में आप देख सकते हो सीधा स्टॉक आया यहाँ से नीचे, यहाँ पर हल्का सा सपोर्ट लेके फिर से यहाँ पर गैप, यहाँ पर इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया और सीधा इस गैप को फिल किया। तो गाइस वही गैप अप का फंडा मैंने बताया था। तो गैप अप में, गैप अप गैप डाउन में क्या होता है, तो सपोज that अगर कोई भी स्टॉक गैप अप ओपन होता है तो उस गैप को फिल करने के लिए उसे नीचे आता है, या फिर हो सकता है कोई भी स्टॉक अगर गैप डाउन होता है तो उस गैप डाउन को फिल करने के लिए वो गैप अप होता है। तो ऐसे ये इस, इसकी जो स्ट्रेटजी है गैप अप और गैप डाउन की, ये स्ट्रेटजी है कि गैप डाउन हो तो नीचे आके ऊपर जाके उसे फिल करेगा, अगर गैप अप हो तो नीचे आके उसे फिल कर देता है। तो ये स्ट्रेटजी है। तो वही यहाँ पर हमें देखने को मिला। यहाँ पर गैप अप हुआ था तो उसे इसने यहाँ पर यहाँ पर इसने फील कर दिया। तो ये था, तो ये हो गया। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सपोर्ट लेकर अच्छी रिकवरी इसने की है। तो स्टॉक कहाँ से कहाँ तक चले गया था, काफ़ी नीचे तक स्टॉक चले गया था और अब इसने रिकवरी भी कर ली है और 490 के आसपास जब पहुंच रहा है और इसे ब्रेक करता है तो आप बाय कर सकते हो और ऊपर के लेवल के लिए। तो अपॉर्चुनिटी आपके पास काफ़ी सारी थी और ऊपर के टारगेट्स तो हमने बताया ही है। यहाँ पर, यहाँ पर इनकी वजह से स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी। फिर यहाँ से गैप, यहाँ पर भी वही फंडा मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि यहाँ पर गैप अप हुआ था, फिर यहाँ पर नीचे आके इसने गैप डाउन आके, सॉरी नीचे आके इसे फिल किया है। तो यही चलते रहता है गाइस गैप अप और गैप डाउन्स का। तो अब आगे बढ़ेंगे और देखेंगे स्टॉक में और क्या कुछ है। तो यहाँ पर मैं बताने की कोशिश करूँगा कि पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर कितना स्टॉक बढ़ा है। तो नौ रुपये पैंसठ पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है two point zero one percent के हिसाब से। तो तेज़ी हमें अच्छी खासी देखने को स्टॉक्स में मिल रही है। और वन मंथ के टाइम फ्रेम पर हम देखेंगे तो यहाँ पर बाईस रुपये पैंतालीस पैसे तक स्टॉक बढ़ा है four point eight one percent के हिसाब से। और वही गाइस अगर बात करूँ मैं छः महीने के टाइम फ्रेम पर, तो छः महीने के टाइम फ्रेम पर एक सौ तिरतालीस रुपये पचपन पैसे तक स्टॉक यहाँ पर बढ़ा है forty one point forty eight percent के हिसाब से, जो कि एक अच्छी बात है और काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ रहा है। और वही बढ़ेंगे आगे और देखेंगे क्या कुछ स्टॉक में हुआ है। तो स्टॉक ओपन हुआ था चार सौ छियानवे रुपये दस अस्सी पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था चार सौ निन्यानवे रुपये का और लो लगाया था चार सौ चौरासी रुपये जीरो पाँच पैसे का। सो मार्केट कैप अगर देखें one point seventy five lakh crore का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से पता चल जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक है। तो गाइस स्टॉक एक दमदार यहाँ पर मूव है, स्टॉक में बिल्कुल आ चुका है और स्टॉक बढ़ने की, बढ़ने के लिए काफ़ी ऊपर के जंप लगाने के लिए रेडी है। और यहाँ पर अगर देखा जाए यहाँ पर क्या कुछ फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो है तो पाँच सौ छत्तीस रुपये सत्तर पैसे का हाई है और एक सौ पिचासी रुपये जीरो पाँच पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। सो अब बात करेंगे क्या कुछ रेजिस्टेंस लेवल्स और क्या कुछ सपोर्ट लेवल्स है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों को डिस्कस करने की हम कोशिश करेंगे। और रेजिस्टेंस लेवल में पाँच सौ एक रुपये तिरसठ पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल पाँच सौ पाँच रुपये उनसठ पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल पाँच सौ दस रुपये अड़तालीस पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की बात करें तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल चार सौ बयानवे रुपये अठहत्तर पैसे का, सेकंड सपोर्ट लेवल चार सौ सत्तासी रुपये सत्तानवे पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल चार सौ तिरासी रुपये तिरानवे पैसे का दिख जाएगा। तो सपोर्ट लेवल और रेजिस्टेंस लेवल हमने दोनों ही डिस्कस कर लिया। अब बात करेंगे प्राइस परफॉर्मेंस की। तो प्राइस परफॉर्मेंस में क्या कुछ है, तो देखा जाए वन वीक का तो one point ninety seven percent है अप साइड की ओर है, वन मंथ का one point ninety nine percent up है, थ्री मंथ्स का forty three.
3.17% अप है, वन ईयर ऑन हाफ का 1.50% अप है, वन ईयर का 155.96% अप है और थ्री इयर्स का 186.43% अप दिखाई दे देगा। तो और गाइस वही अगर बात करूँ मैं ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज की, तो करोड़ में यहाँ पर शेयर्स उठाए जा रहे हैं। टू करोड़ के समथिंग की बाइंग की गई है, स्टॉक गिरा है तो भी। और कल अगर देखा जाए तो थ्री करोड़ के यहाँ पर ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल जाएगा और 80 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। और वन वीक के एवरेज में टू करोड़ का समथिंग ट्रेड वैल्यू है और 61 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वन मंथ के एवरेज में अगर देखा जाए टू करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 52 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रहा है। तो गाइस जो ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज जो बड़े हैं, टू करोड़ में हैं, शेयर प्राइस इतना होने के बावजूद भी तो काफ़ी अमेजिंग तरीके से बढ़ रहे हैं और काफ़ी बड़ी बात है। सो गाइस अब बात करेंगे क्या कुछ इसमें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स में देखा जाए तो 81% जो लोग हैं वो यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं और जो 19% जो लोग हैं वो यहाँ पर सेल कॉल दे रहे हैं। तो गाइस सेल के लिए भी कहा जा रहा है और बाय के लिए भी कहा जा रहा है, डिपेंड करता है आपके ऊपर आपको करना क्या है। और अब बढ़ते हैं आगे और देखेंगे रेवेन्यूज़। तो रेवेन्यूज़ अच्छे खासे बढ़े हैं। 2017 में यहाँ पर लैक्स लैक्स में यहाँ पर रेवेन्यूज़ हैं। यहाँ पर भी देखा जाए तो दो लाख उनपचास हज़ार सात सौ चौरानवे करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था 2021 में। नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए तो 2017-18 में माइनस में था, सॉरी गाइस प्लस में था, बट 2019 और नाइन ट्वेंटी वन में ये प्लस में, सॉरी माइनस में आ गया। तो काफ़ी अपसाइड डाउन्स इसमें रोलर कोस्टर्स जैसा अपसाइड डाउन्स हमें देखने को मिल रहे हैं। होल्डिंग्स के बारे में यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग 46.41% की है और पब्लिक होल्डिंग 13.35% की है और डीआई की होल्डिंग 13.45% की और जो पब्लिक होल्डिंग है 26.8% की दिख जाएंगी। सो TATA MOTORS में काफ़ी अपसाइड डाउन्स भी हमने देखे और बाइंग करना हो गाइस बिल्कुल आप कर सकते थे और मौका है आपको बाइंग करने के लिए अब भी। सो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.